So guys this is called real karma. जैसी करनी वैसी भरनी। इन्होंने जैसा किया इनको वैसा ही मिल रहा है अब, और आगे भी मिलने वाला है। जस्ट वेट एंड वॉच। तो hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं रिएक्ट करने वाली हूँ एक बहुत ही viral video पे, जो कि इंटरनेट पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। और ये ये वीडियो है हमारे UK07 rider anurag भाई की वीडियो है, जो कि उन्होंने ही डाली थी इन्हें सोशल मीडिया साइट पे स्टोरी के रूप में, और उसके बाद उन्होंने डिलीट कर दी। बट उनकी ब्रो सेना में से ही कुछ लोगों ने उस स्टोरी को डाउनलोड कर लिया और उसके बाद इंटरनेट पे वायरल हो रही है ये स्टोरी, जो कि मेरी नज़र में भी आई। एक्चुअली बात कुछ ऐसी है कि पहले इन्होंने वैसलीन लगा के आंसू निकाला और आमिर माजिद को एक्सपोज किया, उसके बाद इन्होंने बियर बाइकर सैमी को एक्सपोज किया, एंड now Vaseline लगा के एक बार फिर से ये अपनी गर्लफ्रेंड को एक्सपोज कर रहे हैं। ओ my God, कैसे लोग हैं यार, गर्लफ्रेंड तक को नहीं छोड़ रहे हैं, गर्लफ्रेंड को एक्सपोज कर रहे हैं। तो देखिए ये वीडियो, पहले हम लोग वीडियो देखते हैं, उसके बाद हम लोग बात करेंगे वीडियो के बारे में, एंड वीडियो के दौरान बात करेंगे कि कैसे ये अपनी गर्लफ्रेंड, खुद की गर्लफ्रेंड जिसको ये प्रोटेक्ट कर रहे थे इतने दिन से, इतने टाइम से, कि वो सच्ची है और बाकी दुनिया झूठा है, and now he is saying कि वो झूठी है। आ गया है, अभी उनको पता चला है दैट कि उनके गर्लफ्रेंड झूठी है गाइज, इनको धोखा दिया एक्चुअली में। तो चलिए देखते हैं पूरा मामला है क्या, स्टोरी में आपको मालूम चलेगा। सो, पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। So let's get started.
पिछले कुछ टाइम से you know चीज़ें बहुत ज़्यादा टॉक्सिक चल रही थी मेरी ज़िंदगी में एंड you know इस कंट्रोवर्सी के बाद ऑलमोस्ट सारी चीज़ें ख़राब हो गई थी।
Okay. ओहो,
But I did not expected कि savya इस कंट्रोवर्सी के कारण you know relationship तोड़ देगी।
ओ my God,
uh, शादी ऑलमोस्ट फिक्स हो गई थी, सब कुछ ऑलमोस्ट फिक्स हो गया था, वो वो सब चीज़ें तोड़ देगी। एंड अब सोशल मीडिया पे आकर के कि you know मैंने उसका साथ छोड़ दिया। uh, savya वो लड़की है गाइस जिसके लिए मैंने सब जगह स्टैंड लिया, अपनी फैमिली से बात करा and at the end of the day उसने शादी तोड़ी, उसने रिलेशनशिप तोड़ा एंड उसके बाद मेरी फैमिली को अब्यूज़ करा, उन लोगों के साथ जा कर के मिल गई जिन लोगों से ये पूरी कंट्रोवर्सी चल रही थी।
oh
एंड मेरे पास सब चीज़ का मेल स्क्रीनशॉट है। एंड अब सोशल मीडिया पे आकर के कि you know I left her. आप मुझे बताओ you know जो लड़की मेरी फैमिली को इज्जत नहीं दे सकती, जो लड़की उन लोगों से जा कर के मिल गई जिनके बारे में वो दो हफ्ते पहले एक वीडियो बना रही थी कि ये मुझे ऐसा बोल रहे हैं वैसा बोल रहे हैं।
oh my गॉड, तो इन्होंने अपनी वीडियो में बता दिया कि दो हफ्ते पहले जो लड़की किसी और के ऊपर एलिगेशंस लगा रही थी that he molest me and all that, biker Sammy के ऊपर जिन्होंने एलिगेशन लगाया था कि उन्होंने मोलेस्ट किया है, इवन पुलिस कंप्लेन भी करवाई थी, and now he is saying कि वो लड़की मुझे भी मतलब बेवकूफ़ बना रही है, मतलब सारी गलती ये savya पे डाल रहे हैं।
तो
मतलब आगे सुनते हैं।
एंड इसने ना हर एक चीज़ के पैसे
ओके,
गिनाए मुझे, इसने गोप्रो दिया था तो now she is texting me mailing me कि भाई मैंने तेरे तेरी कोई औकात नहीं थी, मैंने तुझे गोप्रो गिफ्ट करा, मैंने तेरे लिए इतना खर्चा करा। I didn't expected कि ये सब चीज़ें पैसों पे आकर के होंगी। And at the same time ये वो लड़की है you know जो सोशल मीडिया पे दिखा रही कि आप संसार जीते ना। कल रात कल शाम को ही मेरी मम्मी को कॉल करके, मेरे पास उसकी ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग है गाइस कि बोलती है you know I am so sorry, आज के बाद मम्मी मुझे एक चांस दे दो, ये करूंगी वो करूंगी।
ओहो, अपनी गर्लफ्रेंड का भी रिकॉर्डिंग रखते हैं ये।
इवन मेरे पास इसके कल शाम के मैसेज हैं कि सॉरी बेबी माफ कर दो, आज के बाद मैंने ब्रेकअप करा, मैं अलग एक आज के बाद नहीं करूंगी, प्लीज एक चांस दे दो। I am just gonna post it everything.
मतलब किस तरह के लोग हैं यार ये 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 प्यार करता है कि क्या करता है? सारी screen recording, call recording and messages वगैरह ये पब्लिकली दिखाने को तैयार हो रहा है। ये ये मतलब सच्चा बंदा है, इसने सच में प्यार किया था या फिर ये उस लड़की को, मतलब ये तो पता ही चल रहा है कि ऐसे लग रहा है जैसे कि ये उस लड़की को यूज़ कर रहा था for the views and subscriber, इसको उसके उससे उसकी वजह से मिल रहे थे।
बट सोशल मीडिया पे इतना फेक कि तुम मुझे अंदर ही अंदर टेक्स्ट कर रहे हो कि प्लीज एक मौका दे दो, और ऑनलाइन आकर के कि आप संसार जीतिए ना।
ओहो
savya कितना फेक और कितना पैसा चाहिए,
ओह my God, ये खुद अपनी गर्लफ्रेंड को फेक बता रहे हैं। अब उस टाइम जब बाइकर सैमी कह रहे थे कि ये लड़की फेक है, ये लड़की झूठ बोल रही है, तब कोई बिलीव नहीं कर रहा था। नाउ anurag भाई, हमारे भाई कह रहे हैं कि फेक है तो ब्रो से ना, अब मानोगे ना कि ये फेक लड़की है।
आप संसार जीतिए ना। savya कितना फेक और कितना पैसा चाहिए।
चल ओ मतलब ये ये कहना चाहते हैं कि savya पैसे की भूखी है, कितना पैसा चाहिए यार उसको।
ये।
ये ये है एक स्क्रीनशॉट जिसमें कि savya का मैसेज है और उसमें इसने मेल किया है इनको कि मतलब काफ़ी कुछ गालियाँ वगैरह दिया है। अगर आप रोक के पढ़ना चाहो वीडियो तो पढ़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं।
हेलो मम्मी नमस्ते।
ओके,
कौन कौन?
मम्मी।
बेटा ऐसा ना रोके, देख मेरे को रोके मत दिखा बेटा, तू इतना बदनाम कर रही है ना, तू तू अपना आप तो होएगी, मेरे लड़के को भी तूने नहीं, बहुत परेशान करी है बेटा। रोके कुछ तो होने का नहीं, रोके मत दिखा बेटा, धमकियां भी दे रही है तो एक तरफ, फिर माफी भी मांग रही है, तो रोके क्या होगा बेटा, डी एंड करो रिश्ता, मुश्किल है कभी
मुश्किल है।
बेटा। देख मैं कुछ नहीं बोलना चाह रही क्योंकि मैं भी बहुत परेशान हूँ, मेरा अपना दिमाग काम नहीं कर रहा, उसके पापा वहां परेशान है, देख ले गालियां अलग दे रही है तू, अंट बोल रही है बेटा, कम से कम बेटा
अच्छा,
देख बेटा अब कुछ नहीं होता था। मैं देख बात सुन, मैंने मम्मी से बात कर ली है, डी एंड हो चुका है हमारी तरफ से, अब बेटा कोई वो नहीं।
ओके, तो मैं बता देती हूँ, ये कॉल रिकॉर्डिंग है। savya ने इनकी मम्मी anurag जी की मम्मी को कॉल किया था एंड uh, वो रो रही थी, वो कह रही थी कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं अब कुछ भी नहीं ऐसा बोलूँगी सोशल मीडिया पे। एक्चुअली सोशल मीडिया पे इन्होंने पोस्ट कर दिया था और कुछ ऐसी कंट्रोवर्शियल चीज़ें बोल दी थी जो कि इनको नहीं बोलना चाहिए था फॉर द रिलेशनशिप पार्ट, क्योंकि इनके बीच के इनको पता है ना कि हमारी क्या चुगलबंदी है, क्या खिचड़ी हमारे बीच में क्या पकी है, लोगों को कितना हमने बेवकूफ़ बनाया है एंड लोगों का कितना सिंपैथी हमने गेन किया है, वो इनके बीच में था। तो savya अब इससे अलग अपना एक अलग से पोस्ट डालती है जिसमें कि ये बता रही हैं, savya बता रही हैं कि anurag कितने बड़े फेक इंसान हैं। और अरे यार, जो लोग एक दूसरे से रिलेशन शेयर कर रहे हैं, जो लोग इतना क्लोज हैं, जब वो क्लोज बंदा कह रहा है कि ये ये बंदा भरोसे के लायक नहीं, लोगों को बेवकूफ़ बनाता है। इसने अपने मैसेज में जिस तरह से इन्होंने लिखा था ये छोटी छोटी चीज़ों को लेके तू पैसों को लेके कंपेयर कर रहा है, तू कितना बड़ा फेक इंसान है, ये, ये खुद बोल रही है अपने बॉयफ्रेंड को। तो उस चीज़ पे बिलीव ना करना इज़ अ बेवकूफ़ी फॉर द ऑडियंस. होंगे जो लोग, जो ऑडियंस भी आमिर माजिद और बियर बाइकर सैमी और उनसे जुड़े जो भी लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं, उनको जो मतलब हेट पहुंचा रहे हैं ना, जितने भी एलविश और हमारे सम्राट भैया और हमारे लक्ष्य भैया के भक्तजन हैं जो कि लोगों के चैनल पे जाके हेट फैलाते हैं, मैं उनको बोलना चाहती हूँ कि अब तो अपनी आंखें खोलिए, अब तो देखिए सच्चाई आपके सामने है। दोनों एक दूसरे पे एलिगेशंस लगा रहे हैं और दोनों की लड़ाई, दोनों एक दूसरे को ही एक्सपोज कर रहे हैं अननोइंगली। दोनों की लड़ाई में हमें समझ में आ रहा है दैट कि सच्चाई क्या थी और धीरे धीरे सच्चाई वो बाहर आएगी ही, सच्चाई वो बाहर आएगी कि आपने जिन लोगों के साथ बुरा किया है आपको उसी का फल मिल रहा है आज की आपकी खुद की डिफेम आपकी गर्लफ्रेंड कर रही है। एंड उस लड़की को तो सबसे बड़ा कर्मा का फल मिला है कि उसने एक लड़के के ऊपर गलत इल्ज़ाम लगा दिया मोलेस्टेशन का, कितना बड़ा मतलब उसका करियर ख़त्म करने की कोशिश की एक तरह से, उस बंदे का मतलब लाइफ ख़त्म हो जाता अगर करियर ख़त्म हो जाता तो। उस बंदे के पास अगर कोई वीडियो नहीं होता तो वो शायद आज जेल में होता। तो ये चीज़ें ये इनको अब मिल रहा है भुगतने के लिए। कहते हैं कि भगवान सब कुछ देखते हैं, लेकिन यहाँ मतलब मुझे लगा नहीं था कि इतनी जल्दी भगवान फल दे देंगे और फाइनली ये आ चुका है, सबके सामने है। एंड anurag जी ने कुछ चैट्स भी लोगों के सामने पब्लिक को दिखाई हैं। ओ my God, ये प्यार करता था या मतलब ये सारा सबूत जुटा रहा था कि लास्ट में जब हम ब्रेकअप करेंगे ना तो ऐसा ऑडियंस को ऐसा दिखाएंगे कि मैंने नहीं किया है, सामने वाली savya ने किया है। और देखते हैं आगे क्या बोलते हैं हमारे भैया।
तो यार मुझे तो पता है कि मेरा बुरा टाइम चल रहा है, जिस पे भरोसा कर रहा हूँ वो फेम और पैसों के लिए at the end of the day मुझे धोखा दे रहा है।
ओके, ओ हो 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 हो,
एंड <laughs> मैंने एक्सेप्ट कर लिया है कि this was my life which I had to face.
so sad.
But मैं इतने दिन से ये कुछ ऐसे सेंटिमेंटल पोस्ट या फिर ये सब चीज़ नहीं कर रहा था because I wanted to protect, that was my true love for you. मैं बट ऑन सोशल मीडिया आकर के फेक एलिगेशंस नहीं लगा रहा था
अच्छा अच्छा, अभी क्या कर रहे हैं आप? अभी अभी एलिगेशंस नहीं लगा रहे हैं। अभी अभी सोशल मीडिया पे आके आप अपने ही प्यार को क्यों बदनाम कर रहे हो? उसका नाम ऐसे उछाल रहे हो, लोगों के सामने उसको डिफेम कर रहे हो कि वो मतलब झूठी है, धोखेबाज है। तो मतलब पहले भी वो धोखेबाज ही रही होगी, यही पब्लिक को बता रहे हो ना आप?
कि you broke up just to gain sympathy public से, कि पब्लिक के सामने एक दो बंदे टेक्स्ट करेंगे कि भाई छोड़ दिया, रियलिटी कम आ गई है guys, you know, and tell me कि आप नहीं रह सकते यार उन लोगों के साथ जिन जो मतलब आपके दुश्मनों से जा करके मिल जाए।
अच्छा अच्छा, ओके,
कि अगर मुझे, मुझे तो ये बात डाइजेस्ट ही नहीं हो रही है कि भयंकर वो उन लोगों से जा करके कैसे मिल गई जिन लोगों से इतना सारा कंट्रोवर्सी हुआ था, एंड फिर पैसा मांगना या सब कुछ करना और मेरी फैमिली को अब्यूज करना, दी एंड गाइस। तो यार this will be my end story इस पूरे मैटर पर। एंड, uh, लाइफ सबके पास है, सब आगे बढ़ते हैं,
वो तो है ही भाई, वो तो आप आगे बढ़ोगे ही। अब हमें नई लड़की देखने को मिलेगी वीडियो के अंदर। आप न, आपका नया सेटिंग भी चालू हो गया है, हम लोग सबको मालूम भी है कि नया सेटिंग कौन आने वाला है। चा-, अभी चैनल पे आएगा ज़रूर से। और नई लड़की का दर्शन करने के लिए ब्रो से ना तैयार रहिएगा, नई लड़की आने वाली है, नई गर्लफ्रेंड।
आगे बढ़ते हैं। हमारा एक रिलेशनशिप था, I am super glad, I am super happy कि हम लोगों ने बहुत अच्छा टाइम बिताया,
या अगर अच्छा टाइम नहीं बिताया होता तो वीडियो डिलीट करनी पड़ती ना, या तो प्राइवेट करनी पड़ती। मिलियन व्यूज़ हैं वीडियोस के ऊपर, savya के साथ जितनी भी वीडियो बनाई है सब पे मिलियन व्यूज़ हैं, तो कैसे डिलीट कर सकते हैं? अगर वो बुरी यादें बनाएंगे तो कैसे डिलीट कर सकते हैं? इसलिए जितनी भी टाइम हम साथ रहे बहुत अच्छा टाइम बिताया, बहुत अच्छा टाइम बिताया, ये तो बोलना ज़रूरी है, नहीं तो फिर वीडियो भी डिलीट करना पड़ेगा। ब्रो सेना भी शायद समझदारी से बोल सकती है ना कि भाई अगर इतना ही बुरा वक्त बिताया लड़की के साथ, इतनी फेक लड़की थी, तो भाई वीडियो भी उसके साथ वाली सारी डिलीट मार दो ना।
बट आई नेवर थॉट कि ऐसा कुछ होगा। तो प्लीज़ किसी को हेट मत देना।
Okay okay,
आई जस्ट वांटेड कि रियलिटी बाहर आए, किसने ब्रेकअप करा, कौन किसने शादी तोड़ी, और फिर सोशल मीडिया पे सिंपैथी का
right now he is saying the truth. Social media पे सिंपैथी का ड्रामा, जो कि इन्होंने लफ्ज़ जो यूज़ किया है वो यही इंडिकेट करता है कि बाइकर सैमी के ऊपर भी जो वो बता रही थी कि मुझे मोलेस्ट करने का कोशिश की। अब बताओ गाइस, कोई लड़का किसी लड़की को गाली कैसे दे सकता है? उस बारे में मैं बोलना चाहूँगी कि वो लड़की उस टाइम भी झूठ ही बोल रही थी।
I couldn't bear it because मैंने अपने माँ बाप से ना शादी की बात करके लास्ट व्लॉग गाइज इसने अपने सारे व्लॉग्स प्राइवेट कर दिए, बट मैंने अपना लास्ट व्लॉग शादी की डेट का डाला था and this is the end. आज के बाद that will be over from my side. I am gonna respond, I am not gonna respond to anyone and anything.
Okay okay,
Good bye. And यार अब now she is gonna post all the stories after लड़ाई वाले की बेबी मैं आपके घर वालों से बहुत प्यार करती हूँ, मैं आप घर वालों का रिस्पेक्ट करूँगी। गाली देने के बाद, uh, शादी तोड़ने के बाद, उन लोगों से मिलने के बाद जिन लोगों से ये सब कुछ कंट्रोवर्सी सबके सामने थी, you know this is not acceptable.
ओहो हो,
And मेरे लिए मेरे माँ बाप ऊपर हैं एंड हमेशा ऊपर रहेंगे। अगर जो लड़की मेरे माँ बाप को रिस्पेक्ट नहीं कर सकती, जो लोग दुश्मनों से जा कर के ये सब कुछ कर सकती है, अगर आप होते मेरी जगह तो क्या आप उसके साथ रहते?
ऑफ कोर्स रहते, यू डिजर्व हर। <laughs> इस बार शायद वैसलीन थोड़ी सी कम लगाई थी, इस वजह से आंसू नहीं आए। समझ सकती हूँ, क्योंकि हर बार एक ही ट्रिक करेंगे तो लोग थोड़ा समझ जाते हैं ना उस चीज़ को। तो दैट वाज इट. ये थी इनकी स्टोरी वाली वीडियो जो कि इन्होंने पोस्ट की थी एंड तुरंत से डिलीट कर दी, आ, क्योंकि पता नहीं ये किसको दिखाना चाहते थे और क्या दिखाना चाहते थे। एंड uh, उसके बाद शायद इनको लगा होगा कि नहीं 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 नहीं, नहीं मुझे पोस्ट नहीं करना चाहिए। तो मैं बताती हूँ कि स्टोरी क्या थी। एक्चुअली इनके बीच में कोई आ, ऐसा बात नहीं हुआ था कि इनको you know किसी से ये मिल गई हैं या किसी दुश्मन से जाके मिल गई हैं, ऐसा कुछ नहीं था। ये फेक एलिगेशंस है कि वो दुश्मनों से जाके मिल गई और उसने ऐसा कर दिया वैसा कर दिया। अगर उसके मेल वगैरह सारे चेक करो आप, उसने जितने भी मेल इसको भेजे हैं, इसने ब्लॉक मारा है इसको उसको हर जगह से, इसलिए वो मेल भेज रही है। एंड मेल मेल में उसने जो चीज़ें भी लिखी हैं या जो चीज़ें भी उसमें, उसको अगर आप पढ़ोगे तो आपको मालूम चलेगा कि इनके फ्रेंडों ने ही इनके बीच में आग लगाई है। इसने अपने किसी फ्रेंड से कुछ कहा है जो कि थोड़ा सा और था savya के लिए सुनने में, फॉर द पैसा वाला बात कि हेलमेट जो दिया है वो मैं वो सस्ता वाला दिया है, वो डुप्लीकेट दिया है, ऐसा कुछ बात हुआ था। एंड उसने भी अपनी फ्रेंड से इसके बारे में कुछ ऐसी बातें की हैं जो कि उसकी फ्रेंड ने इसको बता दी हैं कि तुम्हारे बारे में ऐसी बातें हुई हैं, उसने savya ने, और तुम्हारे बारे में देखो वो क्या-क्या सोचती है, क्या-क्या बोलती है। तो ये चीज़ हुई है इनके बीच में और ये आग लगी है। उसके बाद से इनके बीच में ये गेम चलना शुरू किया है, ब्लेम गेम कि तुमने किया, तूने किया, तूने किया, ऐसे करके। एंड now दोनों की लड़ाई में ये लोग सच्चाई को धीरे-धीरे बाहर ला रहे हैं कि इस पूरे कंट्रोवर्सी में आमिर माजिद, सैमी और इस anurag के बीच जो भी कंट्रोवर्सी हुई थी उसमें गलती किसकी थी।
ये एक ट्रूथ जो है वो जो कि दब गया था वो सामने आ रहा है इनके ही थ्रू। ये खुद ही बाहर निकाल रहे हैं अपना ट्रूथ, जो कि ये दुनिया को चीख चीख के कह रहे थे कि नो गाइस मेरी गर्लफ्रेंड सच बोल रही है, उसको मोलेस्ट किया गया है गाइस, आ, वो बहुत ही इनोसेंट है, उसको रेप थ्रेट्स आ रहे हैं, वो बिल्कुल भी बहुत इनोसेंट सी लड़की है, बहुत प्यारी सी क्यूट सी लड़की है, वो ये बोल रहे थे। एंड now you know अपनी बातों से यू टर्न मार लेना जैसे जिसको बोलते हैं, उस, उस इसने यू टर्न मार लिया। एंड now अब ये कह रहा है कि वो बंदी फेक थी, फेक है और हमेशा फेक रहेगी। तो ये मतलब चीज़ से तो अगर आप नहीं समझ पा रहे हो तो आप ये मत, मुझे कमेंट में मत बोलना कि आपको वो लोग बताने आए थे क्या कि वो कौन गलत है कौन सही है, किसके बीच में क्या हुआ था। भाई इतना तो हमें भी समझ में आता है और इतनी इतनी नॉलेज, इतना चीज़ पढ़ने के बाद कोई बंदा भी समझ जाएगा कि क्या हुआ है इनके बीच में और कौन किसके ऊपर ब्लेम लगा रहा है और कौन सही है और कौन गलत है। जहाँ तक मेरा कहना है, मैं savya को बस एक ही चीज़ बोलना चाहूँगी कि बहन तूने बहुत बहुत गंदे इंसान से प्यार कर लिया जिसको प्यार का मतलब ही नहीं पता। ये किसी लड़की को डिज़र्व नहीं करता है, किसी भी लड़की को डिज़र्व नहीं करता है, क्योंकि इतना मतलब इतना जो दिमाग से जो खेलते हैं ना वो कभी दिल से प्यार नहीं कर सकते हैं। इनकी मम्मी इनकी मम्मी ने savya को बेटी माना था। एंड अगर मैं एक चीज़ पूछना चाहूँगी कि अगर आपकी बेटी आपको गाली देती है या कुछ ऐसा कुछ ऐसा कर बोलती है तो क्या आप उसको घर से बाहर निकाल देते हो, रोड पे बैठा देते हो क्या? बेटी तो आखिर बेटी होती है ना, तो बेटी की गलती माफ़ क्यों नहीं कर सकते हो? भाई पीछा छुड़ाना है तो कैसे माफ़ करेंगी, क्योंकि बेटे ने कहा है कि अब इस लड़की को हटाना है, दूसरी लड़की लानी है, अपने को वीडियो में फ्रेशनेस चाहिए, तो अब दूसरी लड़की का वेट करिए, वीडियो के अंदर आएगी, ज़रूर से आएगी। नेक्स्ट गर्लफ्रेंड कमाल की होगी, पटाखा होगी, तो वीडियो में भी आप लोगों को मज़ा आएगा। एंड ये बंदा जो दूसरों को व्यूज़ और क्या कहते हैं उसको सब्सक्राइबर से नापता है, ये बंदा अपने व्यूज़ और सब्सक्राइबर के लिए कितना नीचे गिर सकता है, यही चीज़ मैं आपको बताना चाहती थी। और यही चीज़ ये इसने खुद अपने वीडियो के थ्रू और savya ने खुद अपने मेल्स के थ्रू बता दिया है कि ये बंदा व्यूज़ और सब्सक्राइबर के लिए ही सब कुछ करता है। ऑल द थिंग्स, इसके सारी चीज़ें, सारे एक्शंस इसने अपने वन मिलियन भी इसी तरह किए हैं, दूसरों के सब्सक्राइबर चुरा चुरा के। सौरभ जोशी, गौरव जोन, कितने लोग इसने सब्सक्राइबर चुराया है। savya अपने सारे वीडियोस के जितने भी कंट्रोवर्सी वाले वीडियोस थे, जितने भी एक्सपोज वीडियोस थे, उन सबको प्राइवेट कर दिया है, उन सबको हटा लिया है अपने चैनल से, अपने इंस्टाग्राम से, हर जगह से हटा दिया है, क्योंकि क्योंकि उसने ये सब कुछ इनके कहने पर किया था। अपने पूजनीय बॉयफ्रेंड के कहने पर उस बंदी ने इतना कुछ पोस्ट किया, लोगों पे फेक एलिगेशंस लगाए ताकि लोग उस उसको सच मान के बाइकर सैमी को और आमिर माजिद को हेट पहुंचाए, उनका करियर एक तरह से ख़त्म करने की कोशिश की, इतना सीरियस एलिगेशन लगा के। एंड उसके बाद जब breakup ही हो गया, जब बॉयफ्रेंड ही नहीं रहा, तो उन वीडियोस का क्या करेंगी वो? उन वीडियो फेक दूसरे के दूसरे की दुश्मन बन के वो क्या करेंगी जब उनका साथ देने वाला उनका खुद का बॉयफ्रेंड ही उनको झूठा और उनको फेक बताने लगा, तो वो क्या कर सकती थी। तो इसलिए उनको समझदारी इसी में लगी होगी कि वो वीडियो ही हटा दे, तो उन्होंने वीडियो को हटा दिया है एंड now वो टोटली शैटर्ड हो गई हैं। तो मैं स्क्रीनशॉट यहाँ लगा रही हूँ और आप लोग पढ़ लीजिए। और एक चीज़ मैं मेंशन करना ज़रूर से चाहूँगी कि ये जो कह रहे हैं कि आ, savya ने breakup किया है, savya ने आ, शादी तोड़ दी हमारी, तो ये चीज़ भाई हमको भी समझ में आती है, ठीक है। हम लोग भी इधर धोखा खा के बैठे हुए हैं, प्यार में सच्चा वाला प्यार हमें भी हो चुका है, तो हमें भी मालूम है ना कि जो सच में जो दिल से जो प्यार करता है ना, आगे सॉरी आके वही बोलता है, इररेस्पेक्टिव की गलती किसकी थी। तो अगर आप एक साइड की वीडियो दिखा के, एक साइड की स्टोरी को बता के और किसी के वीक मोमेंट के कन्वर्सेशन को अगर आप दिखा के आप लोग चाहते हो कि लोग आपको ये सोचे कि नहीं नहीं savya की गलती थी, सॉरी कौन बोलता है जो गलती करता है, तो ऐसा नहीं है ब्रो। प्यार में गलती कोई भी करे सॉरी वही आगे आके बोलता है, वही माफ़ कर दो माफ़ कर दो बोलता है जो सच में दिल से प्यार करता है। और जहाँ तक मेरा नॉलेज है, मुझे लगता है कि savya ने जो इनका लास्ट मेल है, जो ये वाला मेल है, इसमें आप पढ़ सकते हो कि savya कितनी ज़्यादा दुखी है और कितनी ज़्यादा टूट चुकी है अंदर से। बस यही बोल सकती हूँ savya को कि बहन तूने बहुत गलत लड़का चूज़ किया अपने लिए, तो मूव ऑन कर जा। और ये लड़का तेरी आंसुओं के भी काबिल नहीं है, इसके ऊपर अपने आंसू बर्बाद मत कर। तूने जितना भी इसके लिए किया सब वेस्ट हो गया, सब बर्बाद हो गया फॉर द रीज़न क्योंकि तूने गलत इंसान चूज़ कर लिया। सबसे बड़ी चीज़, तीन हमारे बंदर, तीन बंदर बोल रही हूँ, और हमारे तीन रोस्टर्स, तीन जो पूजनीय रोस्टर्स थे जो लोग आए थे इनके सपोर्ट में और कह रहे थे कि इसने यूके को गाली दिया है, आमिर माजिद ने यूके को गाली दिया, आमिर माजिद ने लड़की को बॉडी शेमिंग किया है, डिफेम किया है लड़की को, आ, बहुत सारे एलिगेशंस जो लगा रहे थे। अब उनका क्या कहना है, मैं अब ये दोनों एक दूसरे पे एलिगेशंस लगा रहे हैं, तो ये आपके भाई ये खुद कह रहे हैं कि ये लड़की फेक थी और फेक हमेशा से ही ये इसने फेक चीज़ें की और मेरी फैमिली को गाली दिया और ऐसी लड़की के साथ मैं कैसे सरवाइव कर सकता हूँ। तो अब आपका क्या कहना है इस बारे में? इन लोगों को मैं कुछ मानती नहीं हूँ। एक्चुअली इन्होंने अपने मिलियंस फॉलोअर्स का गलत फ़ायदा उठाया है हमेशा से। वो दूसरों को डिफेम करते हैं, रोस्ट करते हैं, दूसरों को बुरा भला बोलते हैं, रोस्टिंग की आड़ में दूसरों को बुरा भला बोलते हैं, दूसरों का करियर ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, दूसरों के चैनल पे हेट फैलाने के लिए साफ साफ कह देते हैं अपने चैनल के ऊपर।
आ, खुद के पास कोई टैलेंट ना हो तो लोग ऐसी ही चीज़ें करते हैं, अपने सब्सक्राइबर को का गलत फ़ायदा उठाते हैं, जबकि मिलियन लोग इनको फॉलो करते हैं, अंधभक्त बन गए हैं इनके, ये जो बोलते हैं वो वो करते हैं। ऐसी you know जो खुद का ब्रेन तक यूज़ नहीं करते हैं, ऐसी ऑडियंस है इनके पास, तो उसका ये लोग गलत फ़ायदा उठा रहे हैं। क्योंकि मैं इनको सिंपली कुछ मानती ही नहीं हूँ, क्योंकि ऐसे लोग समाज के ऊपर एक धब्बा होते हैं और समाज को गलत दिशा में ले जाने के सबसे बड़े कारण होते हैं। समाज के युवा को गलत दिशा में ले जाना, समाज के युवाओं को भटकाने में इनका सबसे बड़ा योगदान माना जाएगा। UK07 को मैं यही बोलना चाहती हूँ, आपको जल्दी ही मालूम चलेगा कि you know आपको कितना डैमेज पहुंचने वाला है। जो आप दूसरों को धमका रहे थे, दूसरों का करियर ख़त्म करने की कोशिश जो आपने की है, तो वो चीज़ आपको कितनी महंगी पड़ने वाली, क्या होगा आपका, वो चीज़ें आपको धीरे धीरे कर्मा कर्म का फल जो होता है ना, वही आपको बता देगा। और जो जितने भी आपको प्लानिंग प्लॉटिंग करनी है दूसरों के खिलाफ आप कर लो, जितना दिमाग भगवान ने आपको दिया हुआ है आप उस हिसाब से अपना प्लानिंग प्लॉटिंग कर लो। आगे तो आप नहीं जाने वाले हो, क्योंकि जो लोग धोखेबाज होते हैं, जो लोग दूसरों का बुरा करते हैं, वो ज़्यादा दूर नहीं जा पाते हैं यार, ज़्यादा दूर तक आप नहीं जा पाओगे। इस तरह की टैक्टिक्स लेके आप ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाओगे। तो सुधर जाओ या फिर डूब जाओ, आपका आगे क्या होगा ये तो हम देखने के लिए यहाँ बैठे ही हैं। दुर्गा पूजा का ही मीनिंग है कि बुराई पर अच्छाई की जीत, तो मुझे लगता है काफ़ी हद तक बुराई पे अच्छाई की जीत हो चुकी है और आगे भी होगी। माँ दुर्गा राक्षसों का अंत करके ही जाएंगी एंड राक्षसों का अंत ज़रूर से होगा और उनके अंदर का जो ब्रेन में जो राक्षस बैठा है ना, उसका अंत ज़रूर से होगा। और बाइकर सैमी को बोलूँगी all the best for your future. And Aamir भाई को भी मैं एक सजेशन देना चाहूँगी कि प्लीज़ भाई इस बार यूके पे कोई कुछ मत बनाना, यूके नाम से कुछ मत बनाना, इस बार इसका नाम लेना, 2.0 में इसका नाम लेना भाई, डायरेक्ट इसको डिस करना। बिल्कुल इसका लड़की के ऊपर एलिगेशन मत करना, लड़की को कुछ मत बोलना। लेकिन मैं ये बस ये एक सजेशन दे रही हूँ, मुझे नहीं पता कि आमिर भाई ये वीडियो देखेंगे भी या नहीं, लेकिन मैं बस एक सजेशन दूंगी मेरे तरफ से, क्योंकि मेरे को ज़्यादातर इसी बात से लोगों ने मतलब हेट किया है कि लड़की को गाली दे रहा है, लड़की को गाली दे रहा है, तो तुम कैसे हंस सकती हो, तुम कैसे बोल सकती हो। और लोगों ने ये भी बोला है कि पूरे यूके को गाली दिया है। तो इन सब पॉइंट्स जो भी इन लोगों ने पॉइंट्स गिनाए हैं ना, तो आप आप कोई पॉइंट छोड़ना मत, मैं ये बोलना चाहूँगी, आप कोई पॉइंट छोड़ना मत।
सबको अच्छे से लपेटना और अच्छे से डिश बनाना और बहुत ही कमाल का आने वाला है, मुझे पता है डिश, तो उस पर मेरा रिएक्शन फॉर श्योर आएगा। मैं इस वीडियो को अब यही एंड करूंगी। आई होप कि आपको थोड़ी सी अगर मतलब दिमाग के पर्दे अगर खुले हो तो थोड़ी सी आपको समझ में आएगी बात मेरी। आ, कुछ पॉइंट्स के ऊपर मैंने बात की जो कि अगर आप लोग का दिमाग होगा तो आप कंसीडर ज़रूर से करोगे। तो चलिए मैं आप इस वीडियो को यही एंड करूंगी। आई होप कि आपने एंजॉय किया होगा इस वीडियो को। अगर एंजॉय किया होगा let me know by clicking like button. Share करना अपने फ्रेंड्स के साथ, उनको भी सच्चाई दिखाने की थोड़ी सी कोशिश कर लेना अगर कर सको तो। तो चलिए मैं इस वीडियो को अब एंड करूंगी। मिलूंगी मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care yourself, thanks for watching my video, bye bye. आप सभी लोगों को दुर्गा पूजा की बहुत बहुत बधाई। दुर्गा पूजा के ऊपर मैंने एक छोटा सा ब्लॉग बनाया है, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो मेरा पर्सनल ब्लॉग देखने में, अगर इंटरेस्टेड हो मेरी पर्सनल लाइफ में तो ज़रूर से वो ब्लॉग देखना। मैंने कहाँ कहाँ घूमा, क्या क्या मस्ती की, तो वो सारी चीज़ें मैंने ब्लॉग में दिखाई है। और जो लोग भी मुझे कमेंट में ये बोल रहे हैं कि एडुकेशन इज़ इम्पॉर्टेंट, आप एडुकेशन ले लो, तो मैं ये बोलना चाहूँगी उन लोगों को कि हम तो अपना एडुकेशन ले लेंगे, आ, बस आप अपनी आंखें मत खोलिएगा, सच्चाई को देखने की कोशिश मत करिएगा और आप अनपढ़ ही रहिए, एडुकेशन बिल्कुल भी मत लीजिएगा।
You will come to know कि कितना ज़्यादा डैमेज पहुंचेगा।
ये JK zero two hip hop Ishtiyaq ji Aamir Majid क्या बोल रहा है बे चूती हाँ सारे ब्लॉग पहले अपलोड कर दिए। अबे तू ले मैं था ना, मैं पैंगोंग की राइड कंप्लीट कर रहा था, समझा क्या? तू राइडर नहीं साले, तू चोर है, समझा? और क्या बोल रहा था तू, कैमरा यूज किया, वीडियो में क्रेडिट्स नहीं दिए, वीडियो हटा देगा, समझा? मैं तेरे को बहुत टाइम से ना रिप्लाई करना चाहता था, लेकिन मेरे को मेरे वन मिलियन ना खुद के दम पे करने थे साले। चल सुन अब जम्मू से।